Hello students, FYJC online admission 2020 की जो सीरीज है उसमें आपका स्वागत है। इस सीरीज में आपको हर एक बात जो भी 11th standard के Online Admission Process से जुड़ी होगी वो सारी चीज़ें इस चैनल पर मैं आपको बताने वाला हूँ। अब ये जो Online Admission 11th standard का होने वाला है वो 10th standard के सारे स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। पूरे महाराष्ट्र के अंदर जितने भी डिवीजन है महाराष्ट्र बोर्ड के, जितनी भी सिटीज़ है, मोस्ट ऑफ सिटीज़ में हर एक डिवीजन में 11th का Online Admission होने वाला है। लास्ट ईयर तक जिस तरह से एडमिशन होता था उसके ऊपर मैंने वीडियो बना के आपको दिया है और इस साल कैसे होने वाला है ये भी मैंने एक जो है समरी वीडियो आपको दिया हुआ है जिसमें पूरा ओवरऑल मैंने बताया कि कैसे होगा। लेकिन हर एक बातें जो है वो डिटेल में आपको बताने के लिए ये सीरीज मैंने चालू किया है। आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि part 1 का जो फॉर्म भरना है जो 15 जुलाई से शुरू हो रहा है, 11th standard का ऑनलाइन Form Filling 15 जुलाई से, वो कैसे भरा जाएगा वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और सारी बातें ध्यान से सुनें और कोई घाई नहीं करना है आपको फॉर्म भरने के लिए, पहले सारी चीज़ों को समझ लें। अभी कॉलेज वालों के लिए जो है Form Filling शुरू है वेबसाइट पर, आप लोगों के लिए 15 जुलाई के बाद जो है Form Filling शुरू होगा। तो आओ चलो शुरू करते हैं, देखते हैं किस तरह से part 1 का फॉर्म भरना है। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग part 1 के बारे में देखेंगे कि part 1 का फॉर्म किस तरह से भरना है। हर एक चीज़ें मैं आपको अलग-अलग वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। यहाँ पर जो ये ऑनलाइन फॉर्म होने वाला है उसका ये स्पेसिमेन फॉर्म है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये ऑनलाइन कंप्यूटर में ओपन होगा, बट ये मैं आपको पेपर पर बता रहा हूँ कि क्या-क्या चीज़ें भरनी होगी। सबसे पहले आपको भरना है एप्लीकेंट स्कूल एरिया। आपका जो स्कूल है महाराष्ट्र में था तो क्या वो सिटी में था? अगर सिटी में था तो आप सेलेक्ट करोगे विद इन सिटी एरिया, या तो अगर आपका स्कूल महाराष्ट्र में था लेकिन शहर में नहीं था तो आप आउटसाइड सिटी एरिया सेलेक्ट करोगे Maharashtra State. अगर आप Maharashtra State के बाहर, महाराष्ट्र राज्य के बाहर किसी दूसरे राज्य के स्कूल में थे तो आप आउटसाइड Maharashtra State यानी OMS select करोगे। इसके बाद दूसरा जो आपको सेलेक्ट करना होगा एप्लीकेंट स्टेटस। अगर आपने पहली बार मार्च में 2020 में एग्जाम दी थी 10वीं की, उसके पहले कभी 10वीं नहीं दिया था तो आपको फ्रेशर सेलेक्ट करना है। या तो अगर आपने पहले भी 10वीं दिया था लेकिन आप फेल हुए थे, फिर से एक बार से ज़्यादा 10वीं आपने दिया है तो आपको रिपीटर एग्जाम सेलेक्ट करना है। और अगर आपने मार्च 2020 के पहले 10वीं दिया था, पास हो गए थे लेकिन किसी वजह से आपने 11th में एडमिशन नहीं लिया था तो आपको प्रीवियसली पास सेलेक्ट करना है। यहाँ पर बता दूं, जिन बच्चों ने फॉर्म नंबर 17 भरा था प्राइवेट, जिन्होंने पहली बार एग्जाम दी थी बट प्राइवेट तरीके से, वो भी फ्रेशर भरेंगे। अब आगे देखिए क्या दिया है, 10th standard of equivalent board exam. आपने 10th standard की एग्जाम कौन से बोर्ड से दिए? अगर आप महाराष्ट्र में थे और स्टेट बोर्ड से थे तो आपका एसएससी जो है ये आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर। लेकिन अगर आप अदर बोर्ड में थे, महाराष्ट्र या महाराष्ट्र के बाहर कहीं भी, तो आपको सीबीएसई, आईसीएसई, आईबी ये सारे ऑप्शन है। देखो आईजीसीएसई, एनआईओएस या तो कोई भी बोर्ड जो था आपका आईबी बोर्ड, कोई भी बोर्ड वो सेलेक्ट करना है। यहाँ बता दूं जो फ्रेशर स्टूडेंट है पहली बार दे रहे हैं और एसएससी के स्टूडेंट है उनका जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर डायरेक्ट फैच होने वाला है बोर्ड से। बाकी के सारे other board student, other state student, उनका जो इन्फॉर्मेशन है आपको खुद फिल करना होगा। यहाँ पर नीचे लेता हूँ मैं इसको।
देखो एप्लीकेंट्स पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ये जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ये सीट नंबर, आप अपना बोर्ड का, अगर आप एसएससी बोर्ड से तो एसएससी का, या जो भी बोर्ड के हैं तो आपको यहाँ पर अपना सीट नंबर डालना है। सपोज मैं यहाँ पर एक सीट नंबर किसी स्टूडेंट का एंटर करता हूँ, eight two four five six nine, इस तरह से आप सीट नंबर डाल के जैसे ही आप एंटर दबाते हो, अगर आप स्टेट बोर्ड के और फ्रेशर स्टूडेंट हो तो ये सारी जो जानकारियाँ हैं, ये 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 सब डिटेल, ये पूरी डिटेल मैं बोलूँगा, पूरी डिटेल यहाँ का जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, ये सब डिटेल ऑटोमेटिक बोर्ड के वेबसाइट से आपका फैच हो जाएगा, ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपको कुछ नहीं भरना है। अगर आप फ्रेशर हैं, एसएससी बोर्ड के हैं और रेगुलर स्टूडेंट हैं तो। अगर आप अदर बोर्ड है या अदर स्टेट के हैं तो आपको यहाँ पर आपका रोल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी अगर आपने मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में दिया है या जब भी वो सेलेक्ट करना है। मंथ आपका एग्जाम फेब्रुवरी में हुआ था, मार्च अप्रैल जो भी हुआ था वो सेलेक्ट करना है। आपका जो टेंथ स्टैंडर्ड की मार्कशीट पर जो नाम है या आपने जो नाम दिया है वो यहाँ पर डालना है, जैसा कि आपका हॉल टिकट होगा, अगर मार्कशीट आपको नहीं मिला तो वो यहाँ पर डालना है। Name of the school attendance for tenth standard, मतलब आप अटेंडेड जो स्कूल आपने अटेंड किया था दसवीं में, आपके स्कूल का नाम हॉल टिकट पर क्या दिया वो दिन आप हॉल टिकट सामने रखो, उस पर सारी जानकारी मिलेगी। स्कूल का इंडेक्स नंबर क्या है उस हॉल टिकट पर रहेगा, स्कूल का यूडाइज नंबर, आपकी मम्मी का नाम, और आप अगर मेल है तो मेल सेलेक्ट करो, फीमेल, और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। एप्लीकेंट्स आधार कार्ड नंबर यहाँ सेलेक्ट करना है। अगर आप एसएससी बोर्ड और फ्रेशर हैं तो आपको सिर्फ यहाँ पर सीट नंबर डालना था और आपकी पूरी डिटेल जो है ऑटोमेटिक फेच हो जाएगी। अगर आप अदर बोर्ड के हैं तो ही आपको पूरा डिटेल भरना पड़ेगा। अब आगे देखो, सबसे इंपॉर्टेंट है फोर्थ वाला पॉइंट, एप्लीकेंट रिजर्वेशन कैटेगरी। ये बहुत ही ध्यान से आपको भरना है। यहाँ पर बहुत सारी अलग अलग कैटेगरी होती है। कैटेगरी में आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ सेलेक्ट करेंगे, यहाँ जैसे आप क्लिक करोगे तो नीचे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। आपकी कैटेगरी, कैटेगरी क्या होता है, आपकी कास्ट कैटेगरी, जैसे कि आप ओबीसी कास्ट हैं, SC caste, NT caste, caste, okay, और बहुत सारी जो कैटेगरी होती है OBC, SC, S, ST, NT, इस तरह से। तो जो भी आपकी कास्ट होगी यहाँ से आप सेलेक्ट करोगे। अगर आपका कोई कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर आपने एससी सेलेक्ट कर रहे हो शेड्यूल कास्ट, तो आपके पास वो है क्या, वीजे का है, VJ A, N T A, B, C, इस तरह से बहुत सारे होते हैं, उसका सर्टिफिकेट आपके पास होगा तो आप सेलेक्ट कीजिए। लेकिन अगर सर्टिफिकेट नहीं है, बस आप उसमें आते हैं ओबीसी कैटेगरी में, आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो नहीं चलेगा। आपके पास Maharashtra State का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप यूपी बिहार से हैं या कर्नाटका से कहीं और से हैं, वहाँ का कास्ट सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर अलाउ नहीं होगा, ठीक है। और अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जनरल या तो ओपन कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो ये पार्ट वन में बेसिक फोर डिटेल, फोर नंबर तक का डिटेल हो गया। आओ चलो इसके अंदर पार्ट वन में और क्या भरना है वो देखते हैं। अब याद रखो, अभी जो पिछला कास्ट मैंने बताया, अगर आप कास्ट कास्ट आपका है तो आपका पार्ट वन आपको अप्रूवल कराना पड़ेगा गाइडेंस सेंटर से, वो भी ऑनलाइन तरीके से इस साल से होने वाला है, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें पंद्रह जुलाई से शुरू हो रही है, उसके पहले नहीं होने वाला, जानकारी आपको दे रहा हूँ। अब जो फिफ्थ वाला पॉइंट है वो क्या है, एप्लीकेंट्स एड्रेस। आपका जो एड्रेस यहाँ पर डालना है, एड्रेस, एड्रेस के अकॉर्डिंग आपको जो है आपका कॉलेज जो है नियर बाय, फ्यूचर में अगर आपको कोई कॉलेज नहीं अलॉट होता तो नियर बाय के कॉलेजेस आपको अलॉट हो सकते हैं। एड्रेस प्रॉपर आपको डालना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको बाद में कॉलेजेस का बेनिफिट मिलेगा जो स्पेशल राउंड्स होते हैं उसमें।
सो एड्रेस में आप अपना जो है बिल्डिंग नंबर, फ्लैट नंबर या जो भी है वो डालिए। यहाँ पर आपका पिन कोड डालिए। यहाँ पर स्टेट महाराष्ट्र सेलेक्ट कीजिए अगर आप महाराष्ट्र से हैं। डिस्ट्रिक्ट में आप जहाँ भी रहते हैं, आपका शहर गांव वो सेलेक्ट करना है। तालुका आपका क्या है वो देखिए, सिटी, ओके, टाउन। तो यहाँ पर ये पूरा मिला जुला के आपका एड्रेस यहाँ पर कंप्लीट कर लो। फिर यहाँ पर आपको आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है। कॉन्टैक्ट डिटेल में ये देखो, जब पहली बार हम लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं ना, तो उस समय हमको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से रजिस्ट्रेशन करना होता है, तो आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड बनेगा ऑनलाइन तरीके से। इस बार पहले कैसा था, स्कूल में ढाई सौ रुपया भरने के बाद मिलता था। अभी जो है आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना है मोबाइल नंबर ईमेल आईडी डाल के, तो वही मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पर दिखेगा आपको, क्योंकि आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है फॉर्म नंबर वन भरने के पहले, ठीक है। यहाँ पर आपके पास कोई और नंबर है तो वो डाल सकते हो, कोई मतलब कम से कम दो मोबाइल एक ईमेल लैंडलाइन डाल सकते हो, या तो आपके पास नहीं है तो यहाँ देखो कि ये स्टार मार्क्स दिख रहा है, एस्ट्रिक, इसका मतलब सिर्फ एक मोबाइल नंबर होना जरूरी है। अगर एक्स्ट्रा है तो आप और एक मोबाइल नंबर और एक फ़ोन नंबर डाल सकते हो। ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो यहाँ पर डालिए, नहीं है तो चलेगा, लेकिन आप ईमेल आईडी बना लो, यहाँ डाल दो, क्योंकि अगर आपको मोबाइल पे एसएमएस नहीं आता तो ईमेल पे आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ये हो गया सिक्स्थ पॉइंट। अब part 1 फॉर्म में आ जाते हैं सेवेंथ पॉइंट पर, applicants other special reservation detail, कि आपकी कास्ट को छोड़ के अदर और भी अलग टाइप के रिजर्वेशन होते हैं, कौन कौन से। तो क्या आपके पेरेंट सर्विसमैन है, एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के हैं, तो आपको यहाँ पर येस या नो सेलेक्ट करना है। तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के पेरेंट जो है एक्स सर्विसमैन या सर्विसमैन नहीं होते, उन्हें नो सेलेक्ट करना चाहिए। अगर आप येस सेलेक्ट करते हो तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। ध्यान रखो, यहाँ पर जितने भी मैं रिजर्वेशन बताने वाला हूँ, मोस्ट ऑफ 95% स्टूडेंट को नो सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास उससे रिलेटेड कोई सर्टिफिकेट है तो ही आपको येस देना है, ठीक है। यहाँ पर देखो दिया हुआ है, for serviceman certified copy of service certificate is required, okay, for ex serviceman discharge certificate is required, okay, सैनिक बोर्ड से तो प्रॉपर सर्टिफिकेट होना चाहिए तो ही येस करो, नहीं तो नो करना है। बी वाला पॉइंट है, has applicant's parent has been transfer to online admission area, क्या आपके पेरेंट कभी जो ट्रांसफ़र हुए हैं यहाँ मुंबई या तो महाराष्ट्र के जो भी सिटी है उस रीजन में, तो the certificate showing transfer of employee, okay, मतलब आपका अगर पेरेंट्स ट्रांसफ़र हुए हैं तो उसका सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए। तो यहाँ भी आपको नो करना, अगर ट्रांसफ़र नहीं हुए तो ट्रांसफ़र हुए और सर्टिफिकेट है तो ही येस करो। तो आपको सिर्फ यहाँ पर मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ। क्या आपके जो ग्रैंड पेरेंट्स है फ्रीडम फाइटर थे, तो अगर आपके ग्रैंड पेरेंट फ्रीडम फाइटर यानी आज़ादी की लड़ाई में लड़े थे तो उनके पास एक सर्टिफिकेट होगा। जितने लोग भी फ्रीडम फाइटर थे तो documents as specified by Maharashtra GR ये होना चाहिए उनके पास। ऐसा नहीं कि आप बोल दोगे मेरे पेरेंट्स फ्रीडम, मेरे दादाजी आज़ादी की लड़ाई में लड़े थे, उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए तो ही यस करो, नहीं तो नो करना है। ओके, क्या आप हैंडीकैप्ड हैं, दिव्यांग हैं, तो अगर यहाँ पर आपके पास उसका सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। अगर आप हैंडीकैप्ड अपंग है तो यस करो, सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, नहीं तो नो करो। ओके, और वो भी जो है फोर्टी परसेंट से ज़्यादा डिसेबिलिटी होना चाहिए, वो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल या तो सिविल सर्जन डीन जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल के हैं उनका सर्टिफिकेट होना चाहिए। क्या आप स्पोर्ट्स कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, स्पोर्ट्स कैटेगरी में आप हैं तो स्पोर्ट्स कैटेगरी में है तो येस या नो ये कब करना। आप बोलोगे मैं स्पोर्ट्स बहुत अच्छा खेलता हूँ, क्रिकेट खेलता हूँ, ऐसे नहीं है। आपके पास उसका कुछ सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपने जीते हो कहीं पर। क्या क्या है देखो कि जो कॉम्पिटिशन अथॉरिटी होती है, यानी state level, national level, district level, जो स्पोर्ट्स कंपटीशन होते हैं वहाँ आपने कभी जीता है क्या मेडल, सर्टिफिकेट वगैरह, उसका कुछ सर्टिफिकेट होना चाहिए तो ही आप येस करोगे, नहीं तो आपको नो करना, याद रखो। अभी महाराष्ट्र में बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जिनको जो है अर्थक्वेक अफेक्टेड एरिया कहा जाता है, जैसे कि आप जानते ही हो लातूर उस्मानाबाद में अर्थक्वेक आया था, तो ऐसे इलाके के लोगों को सर्टिफिकेट दिया गया अर्थक्वेक इफेक्टेड फैमिली। तो अगर आपके पास है तो येस करो, अदरवाइज आपको नो करना है, ठीक है। उसके लिए आपको जो कलेक्टर का सर्टिफिकेट होगा या डिस्ट्रिक्ट रिहेबिलिटेशन ऑफिसर का, तो वो लगेगा, ओके। इसके बाद एक लास्ट ईयर से नया जो रिजर्वेशन आया था ऑर्फन, यानी जो अनाथ बच्चे उनके लिए वन परसेंट का कोटा है। अगर आप अनाथ बच्चे हैं तो आप येस कर सकते हो, अदरवाइज नो। उसके लिए भी क्या होगा कि आपको पेरेंट्स का डेथ सर्टिफिकेट लगेगा। अगर अनाथ बच्चे हैं तो उनको मम्मी पापा का डेथ सर्टिफिकेट लगेगा, या तो वो ऑर्फन है ऐसा सर्टिफिकेट लगेगा, जो भी ऑर्फनेज होम होते हैं, अनाथालय होते हैं उनका। तो अगर अनाथ है तो येस करो, क्योंकि इनके लिए वन परसेंट सीट रिजर्व है। तो ये पूरी रिजर्वेशन की डिटेल हो गई कि कास्ट को छोड़ के अदर कौन कौन से रिजर्वेशन आपने यहाँ पर देखा। अगला जो है फॉर एडमिशन इन बाईफोकल। देखो आपको बता दूं कि साइंस लोगे तो जनरल साइंस और बाईफोकल साइंस होता है, वैसे ही कॉमर्स में भी जनरल कॉमर्स और बाईफोकल कॉमर्स होता है। तो अगर आपको बाईफोकल में एडमिशन लेना है तो आपको येस करना है, अदरवाइज नो करना है, ओके। तो अगर आप नहीं लेना है, जनरल साइंस जनरल कॉमर्स में लेना है तो नो करो। बाईफोकल क्या है इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो आपको देने वाला हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। Have you opted any of the vocational subject SSC? क्या आपको दसवीं में कोई वोकेशनल सब्जेक्ट था? तो बहुत सारे लोगों को कैसे कि स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज थे अलग अलग, जैसे लैंग्वेज के बदले एक अलग कोर्स होता था मशीनरी का वगैरह, ऐसे वोकेशनल। तो अगर आपको था तो येस कीजिए, अदरवाइज नो करिए। यहाँ पर सिर्फ आपको सेलेक्ट करना है, कुछ लिखना नहीं है। यहाँ डिक्लेरेशन में आपको सिर्फ सेलेक्ट करना है, टिक करना है, और उसके बाद आप यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देंगे तो आपका part 1 जो ये फॉर्म है वो सेव हो गया। ये पूरा part 1 की डिटेल थी। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपने जो है part 1 का फॉर्म कैसे भरें ये देखा। ये जो है 15 जुलाई के बाद ओपन होगा। इसकी जो वेबसाइट है उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आपको ओपन करना है, लेकिन अभी ओपन नहीं होगा वेबसाइट। ओके, 11thadmission.org.in इस तरह से वेबसाइट है। 15 जुलाई के बाद पूरा सोच समझ के सारी चीज़ें देख के जैसे मैंने बताया वो आपको ऑनलाइन तरीके से वेबसाइट में जो है part 1 की फॉर्म फिलिंग करनी होगी। इससे रिलेटेड अलग वीडियो कि लॉगिन आईडी पासवर्ड किस तरह से बनाएं और फिर ये पूरा फ्लो चार्ट कैसे होगा वो मैंने अलग से बनाया हुआ है, उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, आप वहां से जाके देख सकते हैं। ठीक है, इस सीरीज से बने रहो। 11th online admission से जुड़ी सारी चीज़ें, छोटी छोटी भी चीज़ें मैं आपको सारी चीज़ें सीरीज में बताने वाला हूँ। ठीक है, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नई वीडियो में और भी जानकारियों के साथ।